हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Runge Kutta method, ठीक है। तो Runge Kutta method के थ्रू इस example को मैं आपको सॉल्व करना बताऊंगा कि how to solve this example, ठीक है। सबसे पहले देखो क्वेश्चन के अंदर क्या चीज़ें दिया गया है। यहाँ पे आपको दिया गया है एक्स जीरो की वैल्यू, यहाँ पे दिया गया है आपका वाई जीरो की वैल्यू, ठीक है। और देखो आपको x equal to zero point two पे बताना है आपको वाई की वैल्यू, ठीक है। तो ये आपका इनिशियल वैल्यू है, ये आपका भी y का इनिशियल वैल्यू है, ठीक है, और ये फाइनल वैल्यू है, ठीक है। तो इस फाइनल वैल्यू पे आपको बताना है कि y की वैल्यू क्या हो सकता है। अगर मेरा x की वैल्यू 0.2 है तो y की वैल्यू क्या हो सकता है, ये चीज़ें आपको फाइंड आउट करना है by using Runge Kutta method fourth order के थ्रू, ठीक है। तो चलो इसको मैं बताता हूँ कि कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। देखो इसमें h की वैल्यू भी ऑलरेडी दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, h equal to आपको लेना है 0.2, ठीक है। तो फ्रेंड देखो थोड़ा सा यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट समझो कि कॉन्सेप्ट क्या करना है। देखो आपको इनिशियल वैल्यू दिया गया है 0 और y zero का भी इनिशियल वैल्यू दिया गया है 1। तो ये आपका एक्स जीरो का इनिशियल वैल्यू है और ये आपका वाई जीरो का इनिशियल वैल्यू है, ठीक है। तो आपको अब एक्स जीरो से हम आगे बढ़ेंगे और एच इक्वल टू अगर मैं 0.2 लेता हूँ, यहाँ पे दिया गया है, तो मेरा एक्स वन का वैल्यू कैसे निकलता है, एक्स जीरो प्लस एच, ठीक है। तो एक्स जीरो की वैल्यू 0 होगा, प्लस का प्लस और एच का वैल्यू मेरा 0.2 होगा, तो ठीक है। तो इसको मैं कैलकुलेटर से सॉल्व करूंगा तो 0.2 आएगा मेरा एक्स वन का वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स वन का वैल्यू मेरा 0.2 आएगा। तो अब मुझे बताना है कि वाई वन का वैल्यू क्या होगा इस 0.2 के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो जिसके लिए मेरा वाई वन का वैल्यू निकलेगा, तो वाई वन को निकालने के लिए मैं यूज़ करता हूँ formula y zero plus के। तो वाई जीरो का वैल्यू देखा हुआ यहाँ पे 1 है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे 1 यूज करूँगा, प्लस का प्लस और के, ये जो के है ना, ये के आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो Runge Kutta method fourth order है इसमें आपको के मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको के की वैल्यू रखना है तो आपको वाई वन का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। तो आप ऐसा लिख सकते हो वाई ऑफ 0.2 पे आपको वैल्यू निकला है 1.2428 एक्स की वैल्यू, ठीक है। मतलब कि x की वैल्यू अगर आपका 0.2 है तो आपका y का वैल्यू मिला है 1.2428 और यही आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो ये मैं ऑलरेडी कैलकुलेट करके रख लिया हूँ ताकि आप लोगों को समझा सकूँ, ठीक है। अब चलो मैं बताता हूँ कि इसको कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। फ्रेंड y की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले हम स्टेप नंबर 1 यूज करेंगे। स्टेप नंबर 1 में n equal to zero पे लेकर के चलेंगे, ठीक है। अगर मेरा स्टेप नंबर 1 में क्वेश्चन फिनिश होता है और x की वैल्यू 0.2 पे मेरा y की वैल्यू मिल जाता है कुछ भी, तो मैं वहीं पे स्टॉप हो जाऊंगा, ठीक है। अगर नहीं मिलेगा तो फिर मैं अगला स्टेप यूज करूंगा और फिर इसी प्रोसेस के दोबारा मैं रिपीट करूंगा, ठीक है।
देखो इस क्वेश्चन के अंदर ये हमारा एक्स जीरो और वाई जीरो का वैल्यू दिया गया है जीरो और वन, ठीक है। एच का वैल्यू ऑलरेडी दिया गया है जीरो पॉइंट टू, ठीक है। उसके बाद एक्स, एक्स की वैल्यू अगर जीरो पॉइंट टू है तो मुझे बताना है वाई की वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे apply Runge Kutta fourth order formula use करूँगा। इसमें हम मुझे के की वैल्यू निकालना पड़ता है, ठीक है। तो के की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले मुझे निकालना पड़ेगा के वन, के टू, के थ्री और के फोर, ठीक है। के थ्री, के टू, के वन और के फोर की वैल्यू निकालूंगा और यहाँ पे क्या करूँगा, ऐड करूँगा, ठीक है। ऐड करके इस वन बाई सिक्स से मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा के की वैल्यू निकलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले चलो मैं के वन का वैल्यू निकालने के लिए बताता हूँ कि के वन कैसे निकलेगा, ठीक है। के वन का फार्मूला आपको ये होता है, ठीक है, H function of X zero comma Y zero, ठीक है। यहाँ पे देखो एक्स जीरो का मतलब हुआ कि यहाँ पे एन होता है, ठीक है। तो एन के लिए मैं क्या सेट किया हूँ, जीरो। तो मेरा एक्स जीरो की वैल्यू यहाँ पे आएगा और वाई जीरो का वैल्यू यहाँ पे आएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अपना वैल्यू रखूँगा, एक्स एच का वैल्यू है जीरो पॉइंट टू, फंक्शन का है, उसके बाद एक्स जीरो और वाई जीरो, तो एक्स जीरो का वैल्यू है जीरो और वन, तो वन यहाँ पे आएगा जीरो कोमा वन, ठीक है। कैलकुलेटर से मैं सॉल्व करूँगा तो के वन का वैल्यू मिलेगा मेरा जीरो पॉइंट टू, ठीक है। अब, अब मेरा के वन मिल चुका है, अब मैं के टू निकालूंगा, ठीक है। के टू निकालने के लिए यह फार्मूला यूज करूँगा, H function of X zero plus H by two comma Y zero plus K one by two. ये जो के वन मैं निकाला हूँ ना, इस के वन को यहाँ पे डिवाइड करता हूँ टू से, तो हमारा के टू का वैल्यू निकलता है, ठीक है। यहाँ पे मैं वैल्यू पुट करूँगा फार्मूले के अंदर एक एक करके यहाँ से, ठीक है। इसके बाद इसको मैं कैलकु-, कैलकुलेटर से सॉल्व करूँगा। अब देखो यहाँ पे होता है फंक्शन, ठीक है। तो फंक्शन का मतलब हुआ कि ये जो वैल्यू मैं निकाला हूँ ये है हमारा एक्स की वैल्यू और ये है मेरा वाई की वैल्यू, ठीक है। तो अब ये जो वैल्यू है ये फंक्शन जब मैं यहाँ पे रखूँगा, जैसे ये मेरा फंक्शन क्या है देख सकते हो आप, डी मेरा D Y by D X क्या है, एक्स प्लस वाई। ये जो डैश का मतलब होता है ना, ये बेसिकली होता है D Y by D X, ठीक है। तो D Y by D X क्या है यहाँ पर, एक्स प्लस वाई है, तो मैं यहाँ पे फंक्शन की जगह पे एक्स प्लस वाई रखूँगा, ठीक है। उसके बाद एक्स की जगह पे ये वाली वैल्यू रखूँगा और वाई की जगह पे ये वाली वैल्यू रखूँगा, ठीक है। मैंने रखा, उसके बाद कैलकुलेटर से सॉल्व किया, मेरा वैल्यू आया जीरो पॉइंट ट्वेंटी फोर। तो अब मेरे पास के वन भी आ गया, के टू भी आ गया, ठीक है। अब मैं के थ्री निकालूंगा। फ्रेंड के थ्री निकालने के लिए यह फार्मूला यूज करूँगा, ठीक है। इसमें मैं यहाँ पे के टू डिवाइड बाई टू आता है, तो यहाँ पे के टू का वैल्यू है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फोर, तो मेरा यहाँ पे जीरो पॉइंट ट्वेंटी फोर का डिवाइड आएगा, ठीक है। बाकी ये वैल्यू आपको पुट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा x की वैल्यू, अगेन यहाँ पे मिलेगा y की वैल्यू, फिर यहाँ पे फंक्शन आपको रखना है x प्लस वाई, x की जगह पे ये वाली वैल्यू रखना है, y की जगह पे ये वाली वैल्यू रखना है, मैंने रख दिया। उसके बाद इसको कैलकुलेटर से आपको सॉल्व करना है, आपको मिलेगा के थ्री का value zero point two four four.
ठीक है, अब आपको निकालना है के फोर। के फोर निकालने के लिए ये फार्मूला आपको यूज करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे वैल्यू रखना है। वैल्यू रखने के बाद आपको ये मिलेगा x की वैल्यू, ये अगेन मिलेगा y की वैल्यू। यहाँ पे आपको फंक्शन रखना है, फंक्शन में x की जगह पे ये वैल्यू रखना है, y की जगह पे ये वाली वैल्यू रखना है। वैल्यू रखने के बाद कैलकुलेटर से सिंप्लीफाई करना है, आपको मिलेगा वैल्यू के फोर का जीरो पॉइंट अट्ठाईस अट्ठासी, ठीक है। तो अब K one, K two, K three, K four का वैल्यू मिल जाने के बाद आपको निकालना है के की वैल्यू, ठीक है। तो चलो अब हम के की वैल्यू निकालते हैं। फ्रेंड, के की वैल्यू निकालने के लिए के का फार्मूला मैं यूज करूंगा, Runge Kutta method fourth order का, ठीक है। यहाँ पे K one, K two, K three और के फोर का वैल्यू रखूँगा एक एक करके, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखो के टू के साथ दो का मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे मैं दो का मल्टीप्लाई करूँगा, के थ्री के साथ दो का मल्टीप्लाई है तो मैं यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है। उसके बाद इसको कैलकुलेटर से मैं सिंप्लीफाई करूँगा, ठीक है। कैलकुलेटर से सॉल्व करूँगा, मेरा वैल्यू आएगा जीरो पॉइंट चौबीस अट्ठाईस, तो ये हमारा के का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। अब के का वैल्यू निकल जाने के बाद अब आप आसानी से क्या निकाल सकते हो, वाई वन का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो वाई वन का वैल्यू का फार्मूला होता है वाई जीरो प्लस के, ठीक है। तो वाई जीरो की जगह पे आप वाई जीरो का वैल्यू रखोगे और के की जगह पे आप जीरो पॉइंट चौबीस अट्ठाईस रख दोगे, ठीक है। और यहाँ पे प्लस का प्लस, और वाई जीरो का वैल्यू क्या है आपका वन है, ठीक है। ये आपका यहाँ पे मिल जाएगा वाई वन का वैल्यू, ठीक है। तो चलो अब हम वाई वन निकालते हैं। फ्रेंड, अब मैं वाई वन निकालूंगा, ठीक है। तो वाई वन का फार्मूला मैं यहाँ पे लिखूंगा वाई जीरो प्लस के, उसके बाद वाई जीरो का वैल्यू यहाँ पे रखूँगा प्लस का प्लस, और के का वैल्यू जो अभी मैं फाइंड किया हूँ उस वैल्यू को यहाँ पे रख दूँगा, ठीक है। इसको मैं सॉल्व करूँगा तो मेरा वैल्यू आएगा वन पॉइंट चौबीस अट्ठाईस, ये तो यही मेरा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ for x equal to zero point two के लिए मेरा y का वैल्यू मिला है वन पॉइंट चौबीस अट्ठाईस, ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। या फिर ऐसा भी लिख सकते हो y ऑफ ज़ीरो पॉइंट टू पे मेरा वैल्यू है वन पॉइंट चौबीस अट्ठाईस, ठीक है। अब देखो ये जो x का वैल्यू है, जैसे ज़ीरो पॉइंट टू कैसे आया है आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक्स वन का फार्मूला होता है X zero plus H, X zero का वैल्यू मैं यहाँ पे रखूँगा, एच का वैल्यू मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा वैल्यू आएगा ज़ीरो पॉइंट टू। तो हमारे क्वेश्चन के अंदर दिया गया था कि x इजकल टू अगर ज़ीरो पॉइंट टू है तो आपको बताना है y की वैल्यू, ठीक है। तो मैंने यहाँ आपको फाइंड आउट करके दिखाया, ठीक है। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। वीडियो समझ में आया हो तो आप हमारे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.